पूरी रात फोन चार्ज करने से क्या होता है और लॉस एंजलिस में आप दो बच्चों को एक ही साथ नहीं नहीं ला सकते लेकिन क्यों एक दिन में जितने बच्चे पैदा नहीं होते उससे ज्यादा एक दिन में लोग आईफोन खरीते हैं और आखिर उंट पानी को अपने बॉडी में कहां श्टोर करता है जानने के लिए बने रना विड़ो के एंड सकते नमर 20 आप यकीन नहीं करोगे कि अंब्रेला पहले के टाइम पर सिफ वोमेन ही यूज करती थी हाँ छाते को बहुत पहले सिफ वोमेन ही यूज करती थी मैं इस अंब्रेला का यूज नहीं करते हैं चाहे वो मैन हो या वोमन नमर 19 नो पार्किंग नो कार अगर आप जापान में रहेंगे तो आपको यही चीज फॉलू करनी पड़ेगी इसका मैं समझाता हूं कि अगर आप जापान में आप कोई भी कार खरीदना चाहेंगे तो उसके लिए पहले आपको ये बतान बच्चे जम लेते हैं पर हैरान करने वाली बात तो यह है कि जितने बच्चे एक दिन में पैदा होते हैं उससे भी ज्यादा आइफोन एक दिन में बेचे जाते हैं सब्सक्राइब करोगे तो आपको पूरे 258 डेज लग जाएंगे इसका कम्प्लीट वन राउंड मालने म यानि कि सैटन का एक राउंड लगाने में आपको 258 डेज लग जाएंगे अब मैं आपको एक ऐसे वर्ड के बारे में बताऊंगा जिससे बोलने में मतलब कि प्रेनाउंस कलने में 3 घंटे 30 मिनिट लग जाते हैं जो कि अब तक का सबसे लॉंगेस्ट नोन वर्ड भी है अ इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हो कि अगर आप सिर्फ एक मिनिट के लिए गुस्सा करते हो तो यह आपके इम्म्यून सिस्टम को 4-5 घंटों तक कमजोर कर देता है इसलिए जितना हो सके अपने गुस्से को कंट्रोल करना चाहिए नमर 14 एक भालू ने साल 1985 में एक ऐसा काम किया जिसे जानने के बाद आप शौक हो जाओगे क्योंगी इस भालू ने 15 मिलियन डॉलर यहनि करीब 10 करोड 80 लाग का कोकेन खा लिया और इस फैक्ट को जानने के बाद मेरा रियक्शन कुछ ऐसा था नमर 13 बहुत से लोगों से मलने के पहले उनके आखरी इच्छा पूछी जाती है ऐसा ही एक शक्स को जब उसके आखरी इच्छा के बारे में पूछा गया तो उसने बताया कि जब वो मरे तो उसे उसके हाली डेविड सन के साथ एक बड़े से ग्लास के चेंबल में दफनाय आजाए ताकि लोग एक राइडर के आखरी राइड को देख पाए और आप उसकी बाइक इस इमेज में देख सकते हो नमर 12 इस्तांबूल कंट्री में एक कैट का नाम था टुमबूली वो रोड के पास कुछ इस तरी के पॉइस्चल में ज्यादा तर रिलेक्स करती थी और जब इस बिल्ली की डेथ हुई तो वहां के लोगों ने इस बिल्ली के सम्मान में एक छोटा सा मॉनिमेंट बनाया ठीक उसी जगत जहां वो बिल्ली यूनिक पॉइस्चल में रेष्ट किया करती थी इस प्यारी सी कैट के लिए इस विड़ो पे एक लाइक तो बनता है आज इंस्टा जिससे के दुनिया के बहुत से लोग उसके यूनिक और क्रियेटिव फीचर्स के लिए उसकरते हैं जैसे कि उसके गजब के फिल्टर्स पर आप बिलीव नहीं करोगे कि एक 24 साल के लड़के ने 41,000 डॉलर बस एक इंस्टागाम फिल्टर जैसा दिखने के पर बात कर दिए और इस महान लड़के को आप देख सकते हो जिसने की इतने सारे पैसे सिर्फ एक फिल्टर जैसा दिखने के लिए पर बात कर दिए भरस आपको ज्यादा नहीं हो गया है मतलब कुछ भी कुछ भी नमर टैन चलिए अब मैं आपको मिलाता हूं घोडी की सब लग बनाती है और आप इस पिक्चर में इसे बखू भी देख सकते हो कि यहां पैदा होने के टाइम इसका कलर ब्लैक होता है पर कुछ साल बाद यह वाइट कलर का हो जाता है वाव हवाई के वालकने उस में जो लावा निकलता है उसका फॉर्मेशन कुछ ऐसा होता है इसे देखकर ऐसा लगता है कि मानों धेल सारे ट्विस्टेड हुमन की बॉडिस पड़ी है नेचर में ऐसे बहुत से अंगिनत चीज़े हैं जिसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते और ये लाव वहाँ की गवर्नमेंट ने हेल्थ रिलेक्टेड प्रब्लम्स को दूर करने के लिए बनाया है और वहाँ ऐसे और भी बहुत से अनोखे लाउज हैं जो कि आपको और किसी जगह पर देखने को नहीं मिलेंगे जब आप खाना खाते हो तो आपके हाथ और उंगली का जो पॉइस्चर बनता है जो कि कुछ इस तरीके से दिखता है वो इंडारेक्टली ऐसे एनरजी बनाता है जो कि आपकी बॉड़ी को हेल्दी रखने में काम करता है यानि कि खाते समय जो आपके हाथ और फिंगल की प बचा रहे हैं वही साल 1980 में लास वेगस के एक हॉस्पिटल में वहां नर्सेस बेट लगा रही थी कि पहले किस पेशेंट की मौत होगी और इस कालना में की चलते हैं उन्हें हॉस्पिटल से सस्पेंड भी कर दिया समफाई एक ऐसा शहर बनने जा रहा है जहां ना तो कोई रोड्स होंगे और ना ही कोई कार्स जी हां आप मानोगे नहीं कि साओधी अरीबिया में नियौम नाम का एक शहर बनने जा रहा है जहां एक भी रोड्स और कार्स नहीं होंगे इस प्रोजक्ट को वहां की गवर्न्मेंट ने 2030 तक पूरा होने को बताया है आप में से बहु इरान्मेंट को कम से कम नुकसान पहुंचे और यहीं नहीं इस नियौम शहर को पूरी तरह कार्बन फ्रेंडली भी बनाया जाएगा मतलब पेट्रोल और डीजल की जगर यहां पल सभी काम सोला एनरजी की मदद से किये जाएंगे इस अमेजिंग से शहर के बारे में आप क बंकनी की आवास रिकॉर्ड कर ली और इस आवास को वहां रूस मॉलिंग में घंटों तक फुल वॉल्यूम में बजाने लग गया और इसकी वज़े से उसी पुलिस ने अरेस्ट कर लिया क्या आपने आज तक ऐसा कोई केस सुना है अगर हां तो कमेंट में ज़रूर बतान है जहां आप एक bookshelf के अंदर रह सकते हैं और यह hotel book lover के लिए paradise से कम नहीं होगा जापान में मौझूद यह hotel दुनिया के one of the most amazing hotels में से एक है नमबर टू उन्ट जो कि 6 महीने बिना खाने और पानी के जिन्दा रह सकता है यह तो आपको पता ही होगा पर क्या आपको पता है कि वो इतना पानी कहां श्टोर करता है आप में से बहुत से लोग कहेंगे कि वो पानी अपने हम्प में यानि कि इस जगर श्टोर करता है प उतना सारा पानी कहार श्टोर करता है तो आप जाने हो कि पानी अपने शरीर की ब्लड्स्ट्रेम में जरूरत पढ़ने के वक्त उसे यूज करता है और उंड के बारे में एक और अमेजिंग बात यह है। वो एक बार में 70 लिटर फानी पी लेता है जो कि उसे महीनों तक जिन्दा रखने में मदद करता है फोन को राद भर चार्ज करने से क्या होगा आप में से बहुत से लोगों के मन में कभी ना कभी ये सवाल तो आया होगा तो आज मैं आपको इसकी पीछे का exact reason बताता हूँ आपने बहुत से लोगों को ये कहते वे सुनाई होगा कि राद बर फोन चार्ज करने से फोन ज्यादा हीट करता है जिससे की बैटरी की हेल्थ खराब हो जाती है और repeatedly ऐसा करने से फोन ब्लाश्ट भी हो सकता है और ये theory एक हद तक सही भी है मदलब ये theory पहले के keypad और old time के phones के लिए सही है पर आज के time जो smart phones हैं वो अपनी safety रखना खुच जानते हैं क्योंकि आज के smart phones में lithium iron से बनी battery का use होता है जो कि full 100% charge होने के बाद अपने आप auto cut हो जाता है जिससे कि battery और phone को पूरी राद charge करने से भी कुछ नहीं होता अब आप ये समझी गए होंगे कि phones को राद बर charge करने से क्या होता है इस वीडियो को share करना क्योंकि आप ऐसी वीडियो तो share कर देते हो लेकिन informative वीडियो को छोड़ देते हो वीडियो पसंद आई तो like करना क्योंकि अगर यहां तक देखी है तो पसंद आई होगी और चैनल को subscribe करके बगल वाले bell icon को दबाना मत भूलना and thanks for watching this video